गीता मानव मात्र का धर्मशास्त्र है। महर्षि वेदव्यास ने ऐसा लिखा है, कहा है। श्री कृष्ण कालीन महर्षि वेदव्यास से पूर्व कोई भी शास्त्र पुस्तक के रूप में उपलब्ध नहीं था। श्रुत ज्ञान के इस परंपरा को तोड़ते हुए उन्होंने चार वेद, ब्रह्मसूत्र, महाभारत, भागवत एवं गीता जैसे ग्रंथों में पूर्व संचित भौतिक एवं आध्यात्मिक ज्ञान राशि को संकलित कर अंत में स्वयं ही निर्णय दिया कि गीता सुगीता कर्तव्या किमन्यैः शास्त्र विस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्माद्वेनि श्रिता। महाभारत भीष्म पर्व अध्याय तैतालीस एक। गीता भली प्रकार मनन करके हृदय में धारण करने योग्य है। जो पद्मनाभ भगवान के श्रीमुख से निःसृत वाणी है, पुनः अन्य शास्त्रों के संग्रह की क्या आवश्यकता। मानव सृष्टि के आदि में भगवान श्री कृष्ण के श्रीमुख से निःसृत अविनाशी योग अर्थात श्रीमद् भागवत गीता, जिसकी विस्तृत व्याख्या वेद और उपनिषद हैं, विस्मृति आ जाने पर उसी आदि शास्त्र को भगवान श्री कृष्ण के अर्जुन के प्रति पुनः प्रकाशित किया, जिसकी यथावत व्याख्या यथार्थ गीता है। गीता का सारांश इस श्लोक में प्रकट होता है। एकं शास्त्रं देवकी पुत्र गीतम, एको देवो देवकी पुत्र एव, एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि कर्माप्येकं तस्य देवस्य सेवा। अर्थात एक ही शास्त्र है जो देवकी पुत्र भगवान ने श्रीमुख से गायन किया, गीता। एक ही प्राप्त करने योग्य देव है। उस गायन में जो सत्य बताया, आत्मा, सिवाय आत्मा के कुछ भी शाश्वत नहीं है, कुछ भी अमर नहीं है, सी आत्मा को छोड़कर। उस गायन में उन महायोगेश्वर ने क्या जपने के लिए कहा? ओम अर्जुन, ओम अक्षय परमात्मा का नाम है, उसका जप कर ध्यान मेरा धर्म एक ही कर्म है। गीता में वर्णित परमदेव एक परमात्मा की सेवा उन्हें श्रद्धा से अपने हृदय में धारण करें। अस्तु, आरंभ से ही गीता आपका शास्त्र रहा है। भगवान श्री कृष्ण के हजारों वर्ष पश्चात परवर्ती जिन महापुरुषों ने एक ईश्वर को सत्य बताया, गीता के ही संदेशवाहक हैं। ईश्वर से ही लौकिक एवं पारलौकिक सुखों की कामना, ईश्वर से डरना, अन्य किसी को ईश्वर न मानना, यहाँ तक तो सभी महापुरुषों ने बताया, किंतु ईश्वरीय साधना, ईश्वर तक की दूरी तय करना, यह केवल गीता में ही सांगोपांग क्रमबद्ध सुरक्षित है। गीता से सुख शांति तो मिलती ही है, यह अक्षय अनामय पद भी देती है। देखिए श्री भगवत गीता की टीपा टीका यथार्थ गीता। यद्यपि विश्व में सर्वत्र गीता का समादर है, तथापि यह किसी धर्म या संप्रदाय का साहित्य नहीं बन सकी, क्योंकि संप्रदाय किसी न किसी रूढ़ी से जकड़े हैं। भारत में प्रकट हुई गीता विश्व मनीषा की धरोहर है, अतः इसे राष्ट्रीय शास्त्र का मान देकर ऊंच नीच भेदभाव तथा कलह परंपरा से पीड़ित विश्व की संपूर्ण जनता को शांति देने का प्रयास करें।